अच्छा सर, रेडियो से जुड़ी एक और विशेष बात आपसे पूछना चाहेंगे कि क्या रेडियो इकट्ठा करना जितना आपका शौक रहा, क्या रेडियो सुनना भी उतना ही पसंद रहा आपको?
हाँ देखो, रेडियो तभी इकट्ठे किए गए तब जब मुझे चाव था सुनने का। अब कई यूँ कहते भी सुनना ही है रेडियो तो एक दो ही बहुत है, इतने ही क्या ज़रूरत है। तो फिर संसार में इतने लोग हैं, हर किसी से हम मिलते हैं, तो हर किसी के मिलने से जो हम हमें खुशी होती है वो अलग-अलग होती है। कोई मजाकिया टाइप होता है, कोई किसी टाइप का होता है, कोई किसी टाइप का होता है। इसी तरह ये रेडियो भी हर एक से अलग-अलग फीलिंग होती है और जब अलग-अलग रेडियो हम बजा करके देखते हैं ना तो उसकी खुशी अलग ही होती है। तो ये नहीं है भी एक दो रेडियो, तो हर किसी से मुझे मतलब अलग धुन, अलग प्रेम मिलता है हर किसी से, जैसे वो जीवित हो ऐसे लगते हैं। तो कोई भी नया रेडियो देखा जो मुझे पसंद है उसकी क्वालिटी देखते हैं या और देखते हैं तो उसको अगर मेरे को पसंद आया है तो वो ले लेते हैं। और ये नहीं है अभी ला करके रख दिया उसको, फिर बारी बारी जब भी जिस दिन देखते हैं सभी पे निगाह मारते हैं भी कौन सा सुनना है, उसको पहले साफ़ करता हूँ। वैसे तो पाँच दिन में सात दिन में लगभग हर रोज़ साफ सफाई करते हैं, तो फिर उसको बजाते हैं। तो लगभग बारी बारी करके सभी को चलाते हैं।
साथियों, मैं आपको बता सकता हूं कि जो छोटे मोटे खिलौना रेडियो मैं रखता हूं उनके मुकाबले और आज जब मैंने ये रेडियो देखे हैं Vintage Radios, बात ही अलग है। और जैसा सर कह रहे हैं, हर एक मॉडल को बजाने का, सुनने का अपना ही मजा है साथियों। अच्छा सर, आपके सबसे पसंदीदा कार्यक्रम कौन से रहे रेडियो पर जो आपको सुनना सबसे अच्छा लगा?
देखो, कार्यक्रम तो विविध भारती से बहुत कार्यक्रम आते थे उस वक्त, जैसे रात्रि के बहुत प्रोग्राम आते थे। उसमें जैसे संगीत महल या और बहुत से कार्यक्रम थे। अब बहुत लंबा अरसा हो गया, इतने तो ज़्यादा मुझे याद नहीं है उनके कार्यक्रम के नाम। तो विविध भारती बहुत सुनते थे और इसके बाद ऑल इंडिया रेडियो भी बहुत मनोरंजन का बड़ा चैनल था। तो उसमें ज़्यादातर जैसे दोपहर को कार्यक्रम आते थे। दोपहर को जैसे साढ़े तीन बजे के से लेकर के पाँच बजे तक उसमें हमारा संगीत का कार्यक्रम चलता था, फिल्मों का। और उसमें जैसे साढ़े तीन के बाद चार बजे जैसे उर्दू में तबसरा आता था और इसके बाद साढ़े चार बजे जैसे आज की बात आती थी, तो इसमें देश के हालात के बारे में पता लगता। पाँच पाँच मिनट के बीच में अंतराल गैप आते थे। और उस समय क्या है कि जैसे काम करने वाले जैसे टेलरिंग का काम है, लकड़ी का काम है और जो बैठे रहने का काम है, वो रेडियो को बहुत सुनते थे। तो ऑल इंडिया उस वक्त ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन है, बहुत ज़ुबान पे था, बहुत कुछ मनोरंजन करवाता था लोगों का। एक बात मैं ये भी कहना चाहूँगा, आज के ज़माने में जैसे कैसे कैसे टेलीविज़न आ गए, मोबाइल आ गए, लेकिन फिर भी रेडियो का जो स्थान है वो आज भी कम नहीं हुआ। जैसे हम मोबाइल पर से हम गाने सुनते हैं, पाँच दस मिनट या पंद्रह दस मिनट सुनने के बाद हमारा सिर में भारीपन हो जाएगा, थकान महसूस होएगी या फेस पे थोड़ा कसाव आएगा। लेकिन जब हम रेडियो सुनते हैं, रेडियो सुनने में जैसे घंटा डेढ़ घंटा के बाद और ज़्यादा मन के अंदर शांति आएगी, एक अलग सा सुकून मिलेगा। तो रेडियो है वो एक देखो मानसिकता को सही करने का और का एक जैसे मेडिसिन्स भी है। एक रेडियो जो है एक मतलब हमारे जीवन में खुशी लाने का एक मौका भी है। जैसे हमने सुना है इतिहास में जो संगीत है, एक बार जैसे राजा जो अकबर है उनकी बेटी बीमार हो गई थी। बहुत से जो उस समय वैद्य बोलते हैं, वैद्य थे, सबको दिखाया, ठीक नहीं हो रही थी, बारह तेरह साल उम्र थी। तो फिर किसी ने कहा कि भी संगीत भी एक दवा है। तो उनके दरबार में तानसेन नाम के जैसे नवरत्न थे, तो उनमें तानसेन भी थे जो बहुत बड़े उस समय के संगीतकार थे। तो उनको बुलाया गया, कहा अभी यहाँ भी ये सुना है। तो उन्होंने वो राग गाया जिससे मतलब जैसे ही उन्होंने राग शुरू किया और उनको पंद्रह दस मिनट, आधा घंटा या घंटा लगा, जैसे ही उनका समय बीतता गया और वो उनकी जो लड़की है, राजकुमारी है, वो ठीक होती गई। ये हमारा इतिहास का उदाहरण है। तो संगीत एक चिकित्सा भी है और खुश रहने का भी एक मतलब ये साधन भी है। जो संगीत सुनते हैं, देखो संगीत प्यार भी सिखाता है, जैसे देशभक्ति है, भाई बहन का प्यार है, रक्षाबंधन आता है, और हमारे ये जो राष्ट्रीय पर्व आते हैं, पंद्रह अगस्त आती है, छब्बीस जनवरी आती है, तो हमें देश प्रेम सिखाता है, हमें माँ बाप से प्रेम करना सिखाता है, हमें समाज से सिखाता है। हमें जैसे पिचहत्तर छिहत्तर में अस्सी में बहुत सारी ऐसी फिल्में बनी जो यारी दोस्ती पे बनी थी, जो दोस्त एक दूसरे दोस्त के लिए मतलब जान देने के तैयार रहता था। लेकिन आज की दोस्ती उस समय की दोस्ती में भी फ़र्क है, क्योंकि वो फिल्में बननी बंद हो गई तो वो दोस्ती भी ऐसी ही रह गई। तो उस समय जो फिल्में थी और थी, संगीत था, आज भी बहुत बढ़िया संगीत है। मैंने आजकल के जैसे सुना है बहुत सारे संगीत, जैसे विशेषकर मुझे देखो पंजाबी का अभी की पाँच चार सालों में ऐसी फिल्में हैं जिनका बहुत बढ़िया संगीत है, बहुत बढ़िया गाने हैं।
रेडियो का और संगीत का चोली दामन का साथ है सर। आपने कभी स्वयं का अपना रेडियो बनाने की सोची?
अरे सर, ये तो मेरे को बहुत बड़े साइज़ के रेडियो, बड़ा साइज़ में रेडियो ज़्यादा पसंद है, तो इतना बड़ा मेरे को मिला नहीं, तो मैं सोचता हूँ भी बड़े बड़े उसके अंदर पार्ट्स लगे और वो बहुत बड़ा एक रेडियो बनाया जाए। तो मेरे को कोई ऐसा मेरा साथी कोई मिस्त्री मिलेगा तो ज़रूर बनाएंगे, मेरी इच्छा है ये।
अच्छा, क्या अभी और भी रेडियोज हैं आपके मस्तिष्क में कि मुझे अभी और भी रेडियो कलेक्ट करने हैं जो अभी तक आपको नहीं मिले?
देखो, कभी ये चीज़ इच्छाएं जो होती है या चाव होता है उसकी कहीं कोई सीमा नहीं होती। जैसे अब मेरे पास घर में रखने के लिए जगह नहीं बची तो मैं सोचता हूँ थोड़े कम खरीदे जाएं, लेकिन जो अच्छा लगता है भी वो तो फिर चाहे बेन लगाओ फिर भी ख़रीदना पड़ता है, भी वो अच्छा लगा। कई बार सोचते हैं भी बस अब बहुत हो गया, लेकिन ऐसा नहीं होता। जिसको जो ये चाव लग गया वो ता ज़िंदगी चलेगा। ऐसा नहीं होता कि भी अब तो मन भर गया, इन चीज़ों से मन नहीं भरता। अगर मन भरता तो ये इतनी इकट्ठी क्यों होती।
अच्छा, रेडियो से जुड़ा कोई वाकया, कोई संस्मरण, कोई ऐसा इंसिडेंट आपको याद आता है जो हमेशा के लिए आपके मस्तिष्क में जम गया है?
देखो, ऐसा तो नहीं है कि भी भी बहुत ज़्यादा रेडियो से मुझे कोई परेशानी हुई हो। एक आध बार हुआ है, जैसे मैंने एक मेरे पास मैंने मंगवाया था, ट्यूनर है वो रेडियो पायनियर का, जो बहुत सुंदर है, बहुत ज़्यादा सुंदर, और उसकी कीमत भी मतलब बाकी जो ट्यूनर्स है उसे तीन गुना चार गुना लगी थी। तो वो जब मैंने मंगवाया कुरियर से तो वो रास्ते में टूट गया था। जब मैंने खोल के देखा तो उसका अंदर का सारा सिस्टम टूट गया था। तो मेरे को बहुत परेशानी हुई भी ये तो भाई सबसे सुंदर था, ये टूट गया। तो लेकिन उस पर मैंने फिर अपना दिमाग लगाया और उसको मैं टूटा हुआ भी दिखाऊंगा, और मैंने फिर जैसा था वैसा कर दिया मैंने उसको। मेरे को टाइम तो लगा, दो महीने लग गए मेरे को, कभी कोई आइटम जोड़ा, कभी कोई आइटम जोड़ा, और वो आज मतलब उतना ही सुंदर है। शुक्र है कि उसका ग्लास वगैरह नहीं टूटा, अंदर से कई चीज़ें टूट गई थी, वो मैंने रिपेयर कर दी। तो मेरा आज भी वो बहुत अच्छी अवस्था में है मेरे पास।
सर, आपकी बातें सुनकर और मैं हैरान हूँ कि कितना कितना आपने कितनी तपस्या की है, कितना सीखा है और कितना सब कुछ आप जानते हैं। तो आप संभवतः सही व्यक्ति हैं जिनसे हम ये पूछें कि रेडियो का अब आगे क्या भविष्य देखते हैं आप?
देखो, रेडियो का भविष्य, रेडियो पे तो अभी बहुत और सर्च हो रही है और आने वाले समय में बाकी अभी भी शुरू हो गया, मतलब डी आर एम रेडियो है जो अभी कई महंगी गाड़ियों में भी आते हैं, कई लोगों के पास है। मेरी भी इच्छा थी काफ़ी टाइम से मंगवाने की, तो मैं वो लेके आएंगे। तो ऐसी बात नहीं कि भी रेडियो का कहीं महत्व ख़त्म हो जाएगा। जैसे इंसानों की, लोगों की रुचियां अलग-अलग होती है, उन्हीं रुचियों में से एक रेडियो है, तो रेडियो का महत्व कभी ख़त्म नहीं होगा। जब तक संगीत के प्रति प्रेमी रहेंगे तो रेडियो भी रहेगा, क्योंकि रेडियो एक अलग खुशी देता है, सुकून देता है। जब हमारे पास ऐसा टाइम होता है कि भी अब हमारे पास और कोई काम नहीं, जब रेडियो सुनते हैं तो एक अलग ही आनंद होता है। तो रेडियो का भविष्य के बारे में क्या कहें, रेडियो का तो भविष्य मेरे हिसाब से ये नहीं है अभी कम हो जाएगा।
आपकी बातें सुनकर और मैं आश्वस्त हूँ कि रेडियो का भविष्य उज्जवल है। अच्छा सर, रेडियो के साथ साथ मैंने आपके संग्रह में देखा कि अनेक टेप रिकॉर्डर भी हैं, जो ऑडियो कैसेट्स आती थी वो चलती हैं उनमें, तो क्या ये कैसेट्स आज भी मिल जाती हैं?
टेप रिकॉर्डर का भी ज़माना बहुत अद्भुत रहा है। लगभग नब्बे के आसपास टेप रिकॉर्डर बहुत चलते थे। नब्बे पिचासी में उस वक्त टेप रिकॉर्ड का ज़माना रहा है, क्योंकि रेडियो तो चलते थे, टेप रिकॉर्डर नया आया था। तो उस समय जैसे गांव में होते थे तो टेप रिकॉर्डर ऐसे होते थे, ज़्यादा क्वालिटी नहीं थी उनकी अच्छी, तो कैसेटें हैं उलझ जाती थी। फिर हम पेंसिल लेके उसको ऐसे करके फोल्ड करते या कई बार टूट जाती, तो साइकिल के जैसे पंचर लगाते उसका सिलोचन होता उसको चेप लेते थे। तो लेकिन अब मैंने देखा अब मेरे पास ऐसे टेप रिकॉर्डर है जो जिसमें कैसेटें उलझने का और का तो मतलब नहीं, उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। तो कई बार कहते हैं भी अब पूछता है कई बार भी यहाँ भी ये कैसेटें कहाँ मिलती होगी, तो मैं बता देना चाहता हूँ आज भी नई कंडीशन में सील पैकिंग जितनी मर्जी चाहे इतने कैसेटें ले सकते हैं। मेरे पास भी काफ़ी बॉक्स भरे पड़े हैं। मैं एक मेरे को जो टेप रिकॉर्डर का जिसको चाव होता है, तो मैंने ऐसी कैसेटें भी रखी हुई है जो सील बंद है। कोई जितना अच्छा आ, मतलब टेप रिकॉर्डर का चाहने वाला होगा, मैं ये कहूँ आप अपने हाथों से खोलिए इसको, और वो जब टेप रिकॉर्डर की जो रील है वो खोल के और ख़ुद चलाता है तो उसको एक अलग ही अलग ही आनंद आता है। तो ऐसी बातें नहीं है वो चीज़ें मिलती नहीं, आज भी बहुत मिलती है। मेरे पास देखो काफ़ी अच्छी अच्छी कंपनियों की अच्छी अच्छी कैसेटें बहुत है मेरे पास आज भी।
अच्छा सर, कैसेटों से भी और पीछे चलते हैं, जो रिकॉर्ड्स आते थे, विनाइल रिकॉर्ड्स, और आपके संग्रह में मैंने देखा कि उत्तम से उत्तम और पुराने से पुराने रिकॉर्ड प्लेयर भी आपने लिए हैं।
जी जी।
तो क्या रिकॉर्ड्स भी मिल जाते हैं, जैसे आपने बताया कैसेटें मिल जाती हैं?
हाँ, रिकॉर्ड से भी मिल जाते हैं। आज भी नए भी बनते हैं। आज डिजिटल का ज़माना है तो उस तरीके से भी नए रिकॉर्ड भी बनते हैं, लेकिन आज के महंगे ज़्यादा हैं आज के हिसाब से। लेकिन पहले वाले जितने मर्जी रिकॉर्ड पहले के भी पुराने मिल जाते हैं, सभी फिल्मों के, पुरानी फिल्मों, क्योंकि उन लोगों ने बहुत सहज से करके संजो करके रखा है। जब रखते हैं तो उसका रखने का तरीका होता है कि भी रिकॉर्ड को हमेशा खड़े साइज़ में रखा जाता है भी, ताकि उसके अंदर बैंड ना हो। तो रिकॉर्ड भी मान लो रिकॉर्ड का भी मेरे को जहाँ तक ज्ञान है कि उसका इतिहास, जैसे पहले पत्थर के रिकॉर्ड आते थे, पत्थर के बनाते थे, उसके ऊपर फिर कोट कोटिंग की जाती थी, मैग्नेटिक कोटिंग बोलते हैं जिसको, उससे फिर वो साउंड उसमें होता था। फिर इसके बाद रबड़ प्लास्टिक के आने लग गई, और फिर ऐसे भी आए जो कपड़े की जिस तरह उनको हम फोल्ड भी कर सकते हैं, रंगीन है और है कई तरह के रिकॉर्ड। रिकॉर्ड का साइज़ भी छोटा बड़ा साइज़ होता है, तीन चार साइज़ होते हैं। तो जैसे एलपी रिकॉर्ड बोलते हैं जो बड़े साइज़ को लगभग एक फुट का होता है वो। तो रिकॉर्ड वगैरह भी आज खूब मिल जाते हैं। उसमें जैसे ये टर्न टेबल बोलते हैं मशीनें, ये भी खूब मिल जाती है जिसको चाहिए। तो उनका कुछ सुनने का अलग ही अंदाज़ होता है, उसको हम ओरिजिनल साउंड मानते हैं वैसे। इसके साथ मैं और भी बताना चाहूँगा, जैसे रेडियो स्टेशन होते हैं उन पे पहले प्रोग्राम रिकॉर्ड किया होता है पहले, जिसको प्रायोजित कार्यक्रम बोलते हैं। तो उसके अंदर जो रिकॉर्ड करते थे वो एक मशीन होती थी जिसको स्पूल बोलते थे। तो स्पूल के अंदर जैसे ये टेप रिकॉर्डर की कैसेट होती है, इस तरह की बड़ी गोल कैसेट होती थी जो एक दूसरे पे ऐसे लगा करके वो चलाया जाता, वो भी मेरे पास है मशीन में, वो भी मैं दिखाऊंगा। तो स्पूल की आवाज़ भी बहुत ऐसी ओरिजिनल आवाज़, साउंड ओरिजिनल मानते हैं उसको। तो स्पूल भी उस समय बहुत चला था, मतलब ये पिछहत्तर के या सत्तर के लगभग की बात है। उस ज़माने में स्पूल का भी बहुत रिवाज था।
अंत में चलते चलते सर, आप भारत भर के रेडियो प्रशंसकों को और जो कलेक्टर्स हैं, जो संग्रह करता है, जो संग्रह करते हैं, चाहे वो पुरानी चीज़ें हों या किसी भी प्रकार की, उन सभी के लिए कोई संदेश देना चाहेंगे सर आप?
हाँ, जो किसी भी तरह का एंटीक चीज़ें हैं उनका संग्रह करता है, वो ये है कि जैसे हमारी पुरानी चीज़ें हैं या हमारी पुरानी विरासत है, उसको संजो कर रखते हैं, वो एक बहुत बड़ा कार्य है। क्योंकि आने वाले समय में फिर वो बातें ही रह जाएगी, नहीं तो दिखाने के लिए जब तक कोई चीज़ हम सही सामने देख नहीं लेते हैं तब तक उसका हमारे दिमाग में चित्र या उसका महत्व या उसका मिठास पैदा नहीं होता। इसलिए जो भी कलेक्टर हैं जो नई पुरानी चीज़ें संजो करके रखते हैं, वो एक चीज़ अगली पीढ़ी तक ले जाने का काम करते हैं। वो एक बहुत बड़ा काम होता है। बहुत सारे लोग तो ऐसे कहते हैं ये इतनी इतनी पुरानी चीज़ें रख रखी है, पागल है, ये है वो है, तो वो पागल ही है मान लो, क्योंकि वो उसमें रमा हुआ है, उसको दूसरे से कोई मतलब नहीं। तो जो चीज़ें हैं एंटीक चीज़ें रखते हैं या और है किसी भी तरह की, मेरे को तो एक ही इसका ही चाव है, म्यूज़िक की चीज़ें हैं ये, तो इसमें एम्पलीफायर है, रेडियो है और है ये ए, मेरे को चाव है, ये इकट्ठी करता हूँ मैं तो ज़्यादा। तो कहने का मतलब ये एंटीक चीज़ें हमारे पुराने जो लोगों की लगा लो पुराने समाज की जान है, उसको हम संजोए रखते हैं, अगली पीढ़ी को बताते हैं, तो वो एक अच्छी धरोहर है और उससे मतलब आने वाली पीढ़ी को ज्ञान मिलता है भी ये चीज़ें यहाँ से स्टेज पार करके यहाँ तक आई है। ये जो आइटम है ये भी मेरे बहुत पसंद पसंदीदा आइटम में से है। इसको भी मैं थोड़ा चला के दिखाता हूँ। ये देखिए, इसमें लाइट चलती है, इसमें लाइट जलती है।
दो जगह से पावर ऑन करनी पड़ी आपको।
ये अलग आइटम है, ये अलग है, इसके साथ अटैच किया गया है। इसको बोलते हैं ट्यूनर और ये एम्पलीफायर है। पहले इस तरह के आइटम आते थे जिसमें ट्यूनर अलग है, एम्पलीफायर अलग है, इक्वलाइज़र है, टर्न टेबल है, तो इनको अटैच किया गया आपस में। तो इसका इसके साथ कनेक्शन, जैसे ये भी मैंने सभी का अलग अलग कर किया हुआ है। ये नोब लगाई है, जब जोन सा चलाना होता है उसी के अंदर इसको डाल देते हैं।
आप जब इसको घुमा रहे थे ये तो बड़े मक्खन की तरह चल रहा है, इस प्रकार से कोई नोब मैंने ट्यून होती नहीं देखी आज तक सर।
अरे सर, आप निसंकोच ऐसे घुमाइए, देखिए कितना ही जल्दी घुमाइए। ये तो क्वालिटी ही अलग होती है इनकी, पीछे इनके वेट लगा होता है, उससे इतना जल्दी घूमता है ये। इसका इनका तो साउंड सुन के ही आप, तो इसमें ज़्यादातर उस समय ज़्यादातर मतलब एफएम और एएम दो ही ज़्यादा आते थे। वैसे तो बाकी और भी आते हैं, जैसे अब मेरे पास एक ही आइटम है, इसमें Shortwave और MW है। और ये चीज़ भी बताना चाहूँगा, जैसे बाहर की ये जापान की और की चीज़ें, ये हमारा इंडिया का बना हुआ है, फिलिप्स कंपनी इंडिया मेड है, लेकिन ये भी उस समय बहुत बाकी इनसे कम नहीं रहा।
ये भी बहुत रेयर चीज़ों में से है। इनकी आवाज़ की जो क्वालिटी है वो भी बहुत, बहुत ही उम्दा है।
जी।
ये नहीं है कि अभी इंडिया में बनी हुई चीज़ किसी दूसरे कंट्री की चीज़ से कम रही हो। तो उसमें कुछ और चीज़ें भी जैसे इंडिया में जैसे इसका बनता था, वुड स्टॉक के हैं, स्पीकर हैं। इसी तरह मैं एक दो चीज़ें और दिखाऊंगा जो इंडिया की बहुत बढ़िया रही है। तो ये भी मेरे को बहुत पसंद रहा। तो इसी तरह मैं एक आइटम और दिखाता हूँ आपको। आप ये देखिए, ये जो ट्यूनर है, ये देखिए, ये जो स्केल है एनालॉग है और ये साथ में डिजिटल भी है। इसको हम चलाते हैं तो साथ में ये डिजिटल भी चलता है।
कोई अंदाजा है आपको ये मॉडल कब का रहा होगा, कब रिलीज किया होगा सोनी ने इसको?
ये कम से कम सर बहत्तर तिहत्तर पिचहत्तर लगभग इतने सन का होगा मतलब।
यानी उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में सोनी जो है वो डिजिटल डिस्प्ले दे रही थी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
कमाल है, कमाल है।
ये देखिए, ये भी बहुत मैंने सुना है, बहुत ए, सुनता हूँ मैं। तो ये जैसे ये भी सोनी का है, ये सनसुई है, इसकी भी आवाज़ बहुत ही उम्दा है, बहुत मेरे को ये भी बहुत पसंद है। जैसे ये भी सोनी का है, ये इसके साथ अटैच है, ये ये एम्पलीफायर है और ये इसका वो ट्यूनर है। तो अगर इसको हम चलाते हैं तो यही है, इनका चेंज करना होता है। तो मेरे जो सभी आइटम है ना, सभी आइटम लगभग चलते हैं।
ये भूप सिंह जी ने बहुत ही एक ज़बरदस्त बात बताई कि ये संग्रह केवल नाम नाम का नहीं है कि इकट्ठा कर लिया, इनको ये सुनते हैं।
ये देखिए सभी आइटम चलते हैं। इसमें ये इक्वलाइज़र का अलग सिस्टम है, इसका कौन से इस पे करते हैं कम ज़्यादा, जैसे ये सिग्नल दिए गए हैं इसमें।
अमेजिंग।
सर ये वो वाले आइटम है जो बहुत ही देखो साफ सुथरे दिख रहे हैं, आज जैसे नए ला करके रखे हैं, लेकिन इस ये भी कम से कम उन्नीस सौ तिरासी चौरासी के हैं। ये मेरा वो ट्यूनर था जिसमें मतलब रास्ते में आते हुए टूट गया था, लेकिन मैंने इसको ठीक कर लिया। अंदर से कई जगह से टूट गया था ये, तो ये गला सही रहा, ये ए, मेरी खुश किस्मती मानिए। तो अंदर से सारा मैंने फिर वो ठीक कर लिया इसको। तो इसको जब टूटा हुआ देखा मेरे को बहुत परेशानी हुई थी। तो ये भी मेरे बहुत अच्छे, मेरे दिल के नज़दीक है, मैं इनको बहुत बार चलाता हूँ। हम्म, तो
यानी कह सकते हैं सर कि जो रेडियो संग्रह करता होता है वो आधा रेडियो इंजीनियर भी बनना पड़ता है उसे।
देखो वो तो फिर इन चीज़ों के साथ रहेगा तो सीख ही जाएगा, फिर ये तो सीखता रहता है। ये स्पीकर है, जैसे ये लिखा है मेड इन यूएसए, ये बारह इंची स्पीकर है, ये भी काफ़ी मतलब अच्छे बजते हैं, फेमस है ये, वर्ल्ड क्लास है ये। तो ये मेरा जो सेट है पाइनियर के का सेट है, ये यामा का है, ये ट्यूनर है काई का, तो ये भी बहुत बढ़िया बजता है, इसकी भी ट्यूनिंग बहुत अच्छी ट्यूनिंग है। ये जैसे मैं बता रहा था अभी इंडिया की चीज़ें, ये है फ़िलिप्स का मेड इन इंडिया, तो इनकी आवाज़ भी बहुत ही बढ़िया है, हम किसी दूसरे से कम नहीं कह सकते। ये भी इंडिया मेड है, तो ये भी बहुत बढ़िया बजता है। ये ट्यूनर और एम्पलीफायर है ए एच सात सौ अठारह फिलिप्स का, ये भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। हम्म।
जी सर, फिलिप्स उस समय वास्तविक सामान माल लगाती थी रेडियो में, और अब यकीन नहीं आता कि फिलिप्स का नाम रेडियो जगत से जा रहा है।
और ये भी बहुत, ये जो चीज़ है ये तो कुछ अलग ही है। आहूजा जिसका मॉडल नंबर है फोर्टी फोर्टी एस, ये बहुत कम लोगों के पास देखने को मिलता है। इसको भी जो है लोग जिनको चीज़ों को बहुत पसंद करते हैं, इसको भी, ये भी मेरे पास होना मैं तो मेरे सौभाग्य की बात समझता हूँ। और ये सनसुई एक हज़ार एक्स मॉडल ये रिसीवर है, ये यामा का है, इसको भी मैं थोड़ा चला के बता देता हूँ। ये देखिए इसकी कितनी कितनी अच्छी लाइटिंग है,
देश का नंबर वन शो देश के नंबर वन आरजे के साथ Suhana Safar with Anu Kapoor take two, सोमवार से शुक्रवार सिर्फ पर बिग एफएम पर।
ये देखिए इतनी बढ़िया लाइटिंग, और रात को तो ये इतनी अच्छी लगती है, और जितनी लाइटिंग अच्छी लगती है इतनी आवाज़ भी आवाज़ भी इतनी ही अच्छी है।
डायफ्राम वॉल टेक्नोलॉजी बिना आसपास की बिल्डिंग।
तो ये भी मेरे को बहुत अच्छा लगता है।
जैसे छन छन कर कानों में आ रही हो।
हरमन का, बिल्कुल बिल्कुल सर। ये वाला सेक्शन भी मेरा बहुत ही ज़्यादा पसंदीदा सेक्शन है। ये भी बहुत क्वालिटी की चीज़ें हैं, जैसे ये बहुत बड़ी कंपनी है मेरेंज, इसका ये मेरे पास स्पेशल एडिशन है, ये लिखा है यहाँ पे स्पेशल एडिशन। तो ये भी जैसे ये इक्वलाइज़र है, ये है, ये लिखा है जैसे।
बहुत खूब।
<clears throat> बाकी ये जो फिलिप्स का है ये भी बाहर के कंट्री का है, फिलिप्स है। कई कहते हैं भी फिलिप्स है तो भी इंडिया नहीं, बहुत से कंट्रीज़ में बनता है। ये जो एम्पलीफायर मेरे को सबसे अलग लगता है सनसुई ए सेवन, क्योंकि इसकी जो आवाज़ है बहुत ही अलग है। और बाकी फ्रीक्वेंसी के हिसाब से देखते हैं तो ये पाँच हर्ट्ज से लेकर के चालीस किलो हर्ट्ज तक इसकी फ्रीक्वेंसी रेंज है जो आवाज़ की होती है। ये भी ट्यूनर है और ये जो है टेप रिकॉर्डर। ये मैं बता रहा था, ये रिवर्ब है। ये भी शायद मेरी उम्र के लोग तो जानते होंगे, बाकी तो इतना रिवर्ब के बारे में नहीं जानते। ये इसमें टर्न इसमें प्रयोग किया जाता है जब हम रिकॉर्ड प्लेयर चलाते हैं, उसके अंदर इसकी और आवाज़ बढ़िया हो जाती है। मैं एक दो आइटम और दिखाऊंगा।
मैंने पहली बार पहली बार सुना सर आपसे मैंने ये नाम रिवर्ब।
हाँ, रिवर्ब बहुत कम में देखने को मिलते हैं। एक आइटम ये है, ये भी बहुत पुराना आइटम है, एनालॉग के ज़माने का है। जैसे इसमें ये ख़ास बात है, जैसे अब हम वॉल्यूम कम ज़्यादा करते हैं तो इसके साथ ये स्केल चलता है। ये पीछे कागज़ लगाया हुआ है और इसके हिसाब से ये लगता है भी वॉल्यूम कम ज़्यादा हो रही है। ये एनालॉग के समय का है, एनालॉग आइटम है। ये भी पूरा अभी बढ़िया वर्क करता है। तो इसके अंदर साथ में ये टर्न टेबल भी दिया गया है।
यानी ये रेडियो भी है, ये कैसेट प्लेयर भी है और ये रिकॉर्ड प्लेयर भी है।
हाँ हाँ हाँ, ये रिकॉर्ड प्लेयर भी है।
अद्भुत चीज है।
इसमें डबल ये कैसेट प्लेयर है और साथ में एफ एम ए एम ये रेडियो भी है। ये भी मुझे काफ़ी मशक्क़त के बाद मिला था। मैंने इसको लेने के लिए कम से कम एक साल वेट किया था, इसके बाद ये मेरे पास पहुंचा है। तो वो तो अपनी अपनी पसंद होती है। ये देखो ऐसे अंदर चला जाता है, ये क्लोज हो जाता है। ये है सर स्पूल, इसको रील टू रील भी बोलते हैं।
क्या नाम लिया सर आपने इसका?
इसका स्पूल, स्पूल बोलते हैं।
कूल।
ये देखिए,
देखने में ऐसे लग रहा है जैसे कैसेट बड़ी करके दिखाई हो।
जी जी जी, ऐसा ही कुछ है वो। लेकिन इसकी जो आवाज़ होती है बहुत वो मानी जाती है, ओरिजिनल मानी जाता है इसकी साउंड और आवाज़। और है भी ये Grundig कंपनी का। तो ये इसमें जब हम चलाते हैं इसको तो ये कैसेटें जैसे ये घूमती है, ये ये इस पे बेल्ट इस पे आ जाता है, ऐसे ये चलती है।
तो इसका साउंड भी बहुत उसमें माना जाता है, ओरिजिनल माना जाता है। ये इसका वो है भी हेड अलग-अलग चेंज करने का भी कौन से इसमें ट्रैक होते हैं अलग-अलग, तीन चार ट्रैक में भरी जाती है ये। तो पहला, दूसरा, तीसरा ट्रैक ऐसे चेंज करते हैं। पहले ट्रैक में कुछ और गाने होंगे, दूसरे में कुछ और, तीसरे में कुछ और। तो ये उस समय प्रयोग की जाती थी, जैसे रेडियो पे प्रोग्राम जो पहले बना करके रखते थे, तो इसमें सारा कुछ सेव करके पहले इसमें और फिर चलाया जाता था। जैसे ये प्रायोजित कार्यक्रम बोलते हैं, तो पहले इसमें रिकॉर्ड किया जाता था, फिर स्टूडियो में चलता था ये रेडियो स्टेशन पे।
सर सच कहूँ तो ये सब फिल्मों में देखा था, वास्तविक जीवन में पहली बार आपके कारण देख पा रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल सर, ये चीज़ें तो बहुत कम लोग रखते हैं वैसे, बाकी कलेक्टर के पास तो सभी चीज़ें मिलेगी।
साथियों, चलते चलते मैं बताना चाहूँगा कि भूप सिंह जी संभवतः भारत के कुछ गिने चुने, जिनको आप उंगलियों पे गिन सकें, ऐसे लोगों में से एक हैं जिनके पास अति दुर्लभ रेडियो का जबरदस्त भयंकर कलेक्शन है। और इन्होंने किसी कॉमर्शियल चैनल या किसी न्यूज़ चैनल या ऐसे किसी चैनल की बजाय अपने कलेक्शन को पहली बार दिखाने का फैसला एक रेडियो चैनल पर दिखाने के लिए किया। साथियों, सर इस बात के लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं, आभारी हूं। धन्यवाद सर।
बहुत बहुत आपका भी धन्यवाद। देखो, आपने ये कहा कि भी इतने बड़ा कलेक्शन, देखो इतना बड़ा कलेक्शन तो मेरे पास नहीं है। मैंने बहुत देखा है यूट्यूब पे, इतने इतने बड़े कलेक्टर हैं जिनके पास तीन तीन चार चार पाँच पाँच हज़ार रिकॉर्ड है, मतलब जो विनाइल रिकॉर्ड बोलते हैं, या इतना खजाना है उनके पास कि भी देख के हैरान हो जाते हैं। उन्होंने सारी अपनी ज़िंदगी लगाई है, कई तो सत्तर पिचहत्तर साल अस्सी साल के उन्होंने सारी ज़िंदगी लगाई है। उसके हिसाब से तो मेरे पास कुछ भी नहीं है इतना कि भी मैं ये कहूँ भी मेरे पास बहुत ज़्यादा कलेक्शन है। तो बहुत हमारे इंडिया के अंदर भी इतने कलेक्टर हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा सामान है। मैं तो एक छोटा सा कलेक्टर हूँ। बाकी मैंने इससे पहले कोई वीडियो वगैरह या उस पर नहीं दिखाया इस पे चैनल पे। अब आपकी बात करते हैं तो भी आपको ही मैंने क्यों चुना, भी आपने पहली मेरी वीडियो बनाई, मेरे को आप में कुछ खास बात लगी। आपको टेक्निकल जो जानकारी है, मेरे को देखो और सभी को जानकारी होती है, मैं किसी की बुराई नहीं करता, लेकिन आप को जो जैसे मेरे को चाहिए था अभी अच्छा रेडियो कैसे बजे, एंटीना के बारे में या कोई और चीज़ के बारे में, <clears throat> तो उससे मुझे आपका चैनल देख कर के मेरे को जानकारी मिली। टेक्निकल जानकारी आपको अच्छी है, आप और भी इसके बारे में सर्च भी कर रहे हैं, तो इसलिए मैंने आपको चुना कि भी अगर आप वीडियो बनाते हैं तो मैं राज़ी हुआ। नहीं, मैंने अभी तक कोई वीडियो नहीं बनाई और न मैंने हर किसी को दिखाया, क्योंकि ये चीज़ उन्हीं को दिखाने के है जो इनकी कीमत को समझता है या इनकी अहमियत को समझता है। बहुत लोग ऐसे हैं जो एक बार इनका दर्शन करने से सौभाग्य समझते हैं अपना, तो उन्हीं के लोगों को मैंने दिखाया। आज आपका, आपने मेरे को तो प्रसिद्ध कर दिया, तो इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज से सारे इंडिया में या बाहर देखेंगे, तो इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।
सर आपसे मिलकर ऐसा लग रहा है जैसे एक रेडियो प्रशंसक के तौर पर भी और एक इंसान के तौर पर भी जीवन सफल हो गया। और बहुत बहुत धन्यवाद सर, नमस्कार।
नमस्कार जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।